Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? सो, यहाँ पे हम लोग Solar eclipse देख रहे थे। शॉर्ट वीडियो भी मैंने तुरंत ही डाली थी क्योंकि बड़ा अच्छा लग रहा था। और किस किस के यहाँ दिखाई दिया था मुझे कमेंट करके बताना। हम लोगों के इस एरिया में नहीं था, सर जस्ट लिटिल बिट कहते हैं ना, क्लाउड हुआ था। और वैसे भी हम लोगों ने विंडोज़ वगैरह सब कुछ बंद करके रखा था। पहले सोचा कि ग्लासेस ले आते हैं, इसके जो स्पेशल चश्मा आते हैं ना वो, फिर लेकिन आ, पता तो था हम लोगों को कि बॉडी के लिए, ह्यूमन बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता है ये Solar eclipse के जो रेज़ पड़ते हैं ना हमारी बॉडी के ऊपर। तो जाए ना जाए, देखे ना देखे, इस कन्फ्यूज़न में फिर फाइनली डिसाइड किया कि नहीं नहीं देखना है, नहीं लाना है करके। ट्वेंटी सेवनटीन में तो हम लोगों ने देखा था बाहर जाके, हम लोगों के एरिया में फुल था उस समय। लेकिन इस बार वैसे भी था भी नहीं इतना ज़्यादा, अस्सी परसेंट तक दिखने वाला था, लेकिन नहीं निकले हम लोग बाहर। बस सारी ब्लाइंड्स वगैरह बंद करके हम लोग नासा पे लाइव देख रहे थे टीवी पे। हम लोग नासा से जो रिले हो रहा था ना वो। और मंदिर वगैरह मैंने अच्छे से कवर कर दिया था भगवान का। और इस समय कहते हैं खाया पिया नहीं जाता है, तो बिल्कुल भी हम लोग खा पी के, हम लोग के एरिया में ना डेढ़ बजे नहीं, वन फोर्टी वन फोर्टी से स्टार्ट होने वाला था फोर थर्टी तक। तो वैसे भी वन फोर्टी से हम लोग ने लंच उससे पहले ले लिया था और उसके बाद बस टीवी के आगे ही बैठे रहे थे, कुछ भी नहीं किया। और सो यहाँ पे मोस्टली थोड़ा थोड़ा सा ब्लाइंड ओपन कर करके देख रही
Oh wow, look at that.
Oh look,
थी जस्ट।
What?
મારા ફ્રેન્ડે આ મોકલ્યું એટલાન્ટામાં. આવું દેખાય છે અત્યારે.
કઈ એટલાન્ટા આવી ગયા?
હા.
આટલું જલ્દી? હમણાં તો દલાસમાં હતું.
Mummy, it's not like ગાડીમાં બેસીને આવતું હોય ડલાસથી અહીં સુધી.
I know that.
એ તો એક પછી એક પછી એક જગ્યાએ ચાલુ જ છે ને અત્યારે.
મને ખબર છે ગાડીમાં અરે નક્કામી છું.
अच्छा, किस किस के यहाँ ये होता है, बच्चे बड़े हो जाते हैं ना तो <laughs> माँ बाप के बच्चे उड़ाते हैं। मेरे यहाँ बहुत होता है ऐसे ना कि छोटी छोटी बातों में कोई इंटेंशन नहीं होता, जस्ट मजाक मस्ती चलती रहती है। सो इसकी फ्रेंड ने ना अटलांटा में, हमारे यहाँ से दो घंटे दूर ही है, सो वहाँ से किसी इसकी फ्रेंड ने भिजवाया था कि यहाँ उनको दिखा है इक्लिप्स, तो बत बता रही थी मुझे। तो मैंने बोला अभी टीवी में तो दलास में बता रहा है, तो यहाँ कहाँ इतनी जल्दी आ गया। <laughs> तो मुझे बोलते हैं मम्मी कार में बैठ के थोड़ी आना इसे। <laughs> बताओ, अब इतनी नॉलेज तो हमें भी है, लेकिन बच्चे क्या करें, अब <laughs> फ़न से लेते हैं ना, तो हमें भी फ़न करना चाहिए। ये नेक्स्ट मॉर्निंग आ गया था। यहाँ पे अभी से मैंने जैसे कहा लास्ट व्लॉग से कि अभी मैं इंडिया से आई हूँ ना, तब से सबसे पहले कुछ खा लेती हूँ, उसके बाद चाय पीती हूँ। जो भी मॉर्निंग की मेरी दवाई वगैरह होती है वो लेने के बाद। तो यहाँ पे मैंने वो जामफल होता है वो कट कर लिया था। अभी फ़िलहाल ना कुछ फ्रूट ही ले रही हूँ मैं, तो बस वो लेके फिर उसके बाद चाय वगैरह कर ली थी। और यहाँ सारी मेरी millets जो लेके आई थी वो मैं ओपन कर रही हूँ यहाँ पे।
वैसे निकाल तो दिया था बैग में से, और मैं इसे यहाँ वहाँ नहीं रखना चाहती थी, इसको इसकी प्रॉपर जगह पे रखने रखना चाहती थी, इसलिए थोड़ा सा लेट से ओपन किया इसको। सारा कुछ और चीज़ें अनपैक करने के बाद इसको मैंने लास्ट में किया। थोड़ी सी और एक दो चीज़ है जो इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है कि अभी करूँ, क्योंकि वो तो होती रहेंगी। तो सौंठ वगैरह जो है वो यहाँ पे निकाल के रख लिया है, और जो जहाँ पे जाता है उसको मैंने लेबलिंग कर ली है। और लेबलिंग करने के बाद इसको मैंने फ्रिज में ही रखा है, क्योंकि millets वगैरह में बहुत जल्दी कीड़े पड़ जाते हैं, और सौंठ वगैरह की भी जो उसकी ऑयल होती है, फ्रेगनेंट होती है, वो भी चली जाती है अगर बाहर रखते हैं ना। तो जितना चाहिए उतना मैं बाहर रखती हूँ, बाकी का मैं फ्रिज में स्टोर कर देती हूँ। तो यहाँ पे सारी जितनी millets थी, जो भी चीज़ें थी, तो सारा को लेबल लगा के मैं फ्रिज में इसे स्टोर कर दूँगी। सो यहाँ दही बनाया था, तो इस बार दही मेरा बहुत अच्छा बन गया। लास्ट टाइम जैसे मैंने कहा था ना, जो फ्रीज़र में रख के गई थी इसका मेरवन वो दो दो तीन बार लगता ही, लेकिन ये सेकंड बैच है, शायद थर्ड है, थर्ड बैच है उसके बाद। सो अब परफेक्ट बनने लगा है और सॉलिड फॉर्म में आने लगा है। अब पहली बार तो आपको मैंने बताया था ना, बहुत ही ढीला ढीला सा योगर्ट बना था, इतनी सॉलिड उसकी टेक्सचर नहीं हुआ था, लेकिन अब हो गया है। यहाँ पे आलू के पराठे बन रहे हैं। इंडिया से आने के बाद पहली बार बहुत ही दिल कर रहा था कि आज आलू के पराठे खाएं। और फिर हम लोगों को यहाँ मैं और मौसमी जाएंगे लोकल मार्केट जो यहीं पे लगता है वहाँ, तो बस वहाँ जाके फिर जाने से पहले सोचा लंच लेके जाएं, तो क्योंकि मौसमी वहाँ तो कुछ ना कुछ खाएगी, मुझे पता है। लोकल मार्केट में ना हम हम लोग के वहाँ कैसे होता है कि ठेले वगैरह लगते हैं पानी पूरी के, ये है वो गया, यहाँ के फूड के लगते हैं, तो बच्चों को होता है इच्छा, हो जाता है दिल, लेकिन मैं तो खा नहीं पाऊँगी। तो बस मैंने अच्छे से लंच किया, उसने भी ले लिया। और दही मुझे ना बंधी बंधी सी पसंद आती है, वो रायता टाइप का इस पराठे वगैरह में नहीं पसंद आता। तो मेरी दही में आपने देखा आगे फेंटी नहीं थी इतना ज़्यादा, बस उसको ऐसे ही चम्मच से थोड़ा सा हिला के फिर मैं खाती हूँ उसको पराठे के साथ। तो बस हम यहाँ मार्केट पहुँच गए हैं और इसी के साथ इस व्लॉग का मैं एंड करूँगी। सो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Until then take care and bye bye.